हेलो दोस्तों, मैं K. Patel और एक बार फिर से मैं आप लोगों को आपके अपने channel K. K. Patel math and reasoning में स्वागत करता हूं। तो हम लोग अर्थमेटिक में हम लोग पढ़ रहे थे pipe and cistern. Pipe and cistern में दो पार्ट हम लोग पढ़े थे, आज तीसरा पार्ट है। और अब जो आपका वीडियो होगा वो रेगुलर होगी, किसी भी तरह का कोई एब्सेंट नहीं होगा। अगले क्लास फिर आपका हो जाएगा, है ना, पाइप एंड CISTERN का लास्ट क्लास कल आपका हो जाएगा, है ना। और जितने भी लोग good evening good evening good evening, सभी को हमारे तरफ से गुड इवनिंग। लेकिन भाई आज का जो क्लास जो आपका चलेगा पाइप एंड CISTERN का, उसमें सवाल का जो होगा लेवल काफ़ी हाई होगा। और मैं आपको वही पढ़ा रहा हूँ जो प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में। हम आपको खुश करने के लिए नहीं पढ़ा रहे हैं, आपको मेहनत करना होगा। अगर आपको लगता है कि नहीं सर खुशी भी मिलती है तो आप खुश रहिए, लेकिन हम आपसे यही कहना चाहते हैं कि अगर आपको रिजल्ट देना है भाई तो आप पूछा हुआ प्रश्न को ही बनाइए ना। और अभी हाल फिलहाल, है ना, 20 वर्ष पहले वाला क्वेश्चन नहीं, हाल फिलहाल जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जा रहे हैं आप उसको बनाइए। और वही सब सवाल जो मैं इकट्ठा करके मैं आपको बता रहा हूँ, जो बात है भाई, अगर आप सीजीएल का मैथ बना लेते हैं तो railway का मैथ आपसे आसानी से बन जाएगा भाई, MTS का बन जाएगा, LDC का बन जाएगा। इसलिए आज थोड़ा सा आपको धैर्य रखना होगा, भागने का प्रयास आप लोग ना करें। जितने भी लोग जुड़े हैं, जो भी हैं, आप मन से देखिए। इसके पहले दो वीडियो और डाला गया, आप उसको देखिए, है ना भाई। चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला सवाल ये रहा स्क्रीन पे। तो पहला सवाल क्या है जरा सा आप देखिए। पहला सवाल आज का ये रहा स्क्रीन पे। पहला सवाल कहता है भाई, एक टंकी की तली में एक छेद है जिसके कारण पानी से पूरी भरी टंकी 10 घंटे में खाली हो जाती है। टंकी के तली में एक छेद है और जिसके कारण कहता है पूरा भरा हुआ टंकी जो है 10 घंटे में खाली हो जाती है। यदि टंकी पानी से पूरी भरी हो, साथ ही 4 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से टंकी में पानी भरने वाला एक नल भी चालू रखा जाए तो छेद द्वारा टंकी को खाली करने में 15 घंटे का समय लगता है। टंकी में कितने लीटर पानी भरा जा सकता है? अब जरा सा हमारी बात को समझिए। कहता है कि एक टंकी पूरा पानी से भरा हुआ है और कहता है कि जब टंकी पूरा पानी से भरा हुआ है और उसमें एक छेद है, तो पूरा टंकी पानी से भरा हुआ टंकी में है छेद, अगर उस छेद को हम खोल देते हैं तो 10 घंटा में पूरा टंकी आपका खाली हो जाएगा। ये तो एक बात हो गया। दूसरी बात आप क्या कहता है कि उस टंकी पूरा भरा हुआ है और उसमें 4 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से एक नल जो है पानी भर रहा है और तब उस छेद को हम खोलते हैं तो वही टंकी पंद्रह घंटा में खाली हो जाता है। तो आपसे पूछता है कि टंकी में कितने लीटर पानी भरा जा सकता है। मेरे प्यारे भाइयों, ऐसे सवाल हम पहले भी कर चुके हैं, आप दूसरा वीडियो में देखिएगा तो इस तरह के प्रश्न हम आपको वहाँ पे बता चुके हैं। लेकिन आइए फिर भी मैं आपको बताता हूँ कैसे बनाएंगे सवाल। मान लीजिए कि छेद आपका ए है, छेद को नल ही समझिए, तो मान लीजिए ये आपका माइनस ए, माइनस हम इसलिए लगा दिए हैं कि ये खाली करने वाला है। ये देखिए आपका हो गया माइनस ए, और ये कहता है कि 10 घंटा में क्या करता है, खाली कर देता है। दूसरी बात क्या है, एक नल इसमें जो है हम मानेंगे उसको बी, किसको मानेंगे बी? बी हम उसको मानेंगे, बी नल हम उसको मानेंगे जो 4 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से क्या करता है, टंकी में पानी डालता है। 4 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से ये क्या कर रहा है, टंकी में पानी को डाल रहा है। ये डालने वाला पाइप आपका है, है ना भाई। तो सवाल यह है कि अब आपसे पूछता है कि टंकी में, टंकी में कितना लीटर पानी रह सकता है, भरा जा सकता है। तो कहने का मतलब कैसे निकालिएगा, ये बा-, ये बात हम पहले भी आपको बता चुके हैं। आप एक चीज़ को समझिए पहले कि टंकी की क्षमता अगर हमको निकालना है तो सबसे पहली बात तो यह है कि हमें सिर्फ ये ज्ञात हो जाए कि बी जो नल है ये खाली टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। बस हमको ये निकालना है कि बी जो भरने वाला नल है ये अगर पूरी तरह से टंकी खाली हो तो इसको भरने में कितना समय लग जाएगा। अगर हमको टाइम मिल जाता है तो ये बी नल जो आप देख रहे हैं ये 4 लीटर प्रति मिनट की रफ्तार से क्या करता है भाई, टंकी में पानी डालता है। तो इसका टाइम निकालना है, बस इसी का टाइम निकालना। अगर ये टाइम निकल जाएगा तो आप समझिए कि टंकी की क्षमता आपको मिल जाएगी। अब मैं एक बात बताता हूँ, ए भरा हुआ टंकी 10 घंटा में खाली करता है। अब कहता है कि ये भी नल चालू है और ये भी नल चालू है, तो भी टंकी खाली ही हो रहा है, टंकी भरा नहीं जा रहा है। तो भाई मैं आपको बताता हूं कि ए भी चालू है और ओ भी चालू है, तो भी टंकी आपका खाली ही हो रहा है, तो हम फिर यहां लगा देंगे माइनस। अगर टंकी भर जाता तो यहां माइनस हम नहीं लगाते, यानी टंकी लास्ट में खाली हो रहा है तो आपको माइनस लगाना होगा। और तब कितना घंटा लगता है पता आपको, 15 घंटा का समय लगता है। अब बताइए इन दोनों का एलसीएम ले लीजिए, हमको बस इसका टाइमिंग निकालना है, है ना भाई। तो आप बताइए दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा मेरे प्यारे भाइयों, 30। तो आप बताइए रेशियो निकाल लीजिएगा। तो ये देखिए आपका ए है और यहाँ पे कितना है तो ए प्लस बी है, दोनों का वैल्यू नेगेटिव में होगा। तो आप बताइए 10 दिया ही कितना हो गया 30, तो ये माइनस तीस। फिर बोलिए 15 दूना कितना हो गया 30, तो ये माइनस दो। हालांकि रेशियो कभी नेगेटिव में नहीं होता है, लेकिन कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग पाइप एंड CISTERN पढ़ रहे हैं तो आप इन चीज़ों को समझिए। दोनों नेगेटिव में है क्योंकि लास्ट में यहाँ भी खाली हो रहा है, यहाँ भी खाली हो रहा है। अब मैं आपसे पूछता हूं कि ए जो है सो अकेले ए जो है सो अकेले एक घंटा में तीन पानी खाली करता है, लेकिन जब ये नल और ये नल दोनों साथ में रहता है तो दो पानी खाली होता है। इसका मतलब यह है कि ये जो बी जो नल आप देख रहे हैं ये एक पानी भरता होगा और ये तीन पानी क्या करता है, खाली करता है, और दोनों को जब जोड़ दीजिएगा तो यहाँ आ जाएगा माइनस दो आ जाएगा। कहने का मतलब हमको किसका मान निकालना है, बी का। तो आप ही बताइए बी का मान निकालना है, आप ऐसे समझ गए होंगे बात को, है ना। क्या मेरा कहने का अर्थ था कि आप इस चीज़ को समझिए, ये अकेले तीन पानी निकालता है और ये दोनों मिलके दो पानी निकाल रहे हैं, मतलब एक पानी ये डाल रहा होगा एक घंटा में, तभी तो माइनस दो यहाँ बच रहा है। तो अब मैं आपसे पूछता हूँ, हमको तो बी का निकालना है मान, तो बताइए ए प्लस बी में ए घटा दीजिए तो माइनस दो में अब माइनस कर देंगे कितना भाई, तीन। तो आप ही बताइए कितना हो जाएगा, माइनस दो प्लस तीन is equal to कितना, वन, यानी बी का वैल्यू कितना हो गया भाई, वन हो गया। और ए का वैल्यू पहले से पता है कितना है, माइनस तीन, इन दोनों को जोड़िए कितना हो जाएगा, माइनस दो। तो हमें लगता है कि आप ये बात को समझ चुके हैं। अब बताइए कि बी अकेले टंकी को खाली भरने में कितना समय लगेगा। बी एक घंटा में एक पानी डालता है, तो बी का टाइम देखिए हम लिख रहे हैं भाई यहाँ पे बी का टाइम, तो अगर हम बी का टाइम निकालने का कोशिश करें तो आप बताइए टोटल पानी कितना है, तीस, और एक घंटा में एक पानी, तो तीस पानी में कितना लग जाएगा भाई, इसको तीस घंटा का समय लग जाएगा, तो ये तीस घंटा हो गया। और बी एक मिनट में चार लीटर पानी डालता है, तो आप बताइए कि टंकी की क्षमता कितना है, कितना लीटर पानी उसमें अटता है। तो आप बताइए कि तीस घंटा है ये, तो पहले साठ से गुना कर देंगे तो मिनट बन जाएगा, और एक मिनट में चार लीटर पानी अगर ये भरता है तो आप बताइए इतना मिनट में कितना, तो गुना चार कर दीजिए, तो छोटी अठारह चौक कितना, बहत्तर, यानी बहत्तर सौ लीटर उस टंकी की क्या है भाई, तो क्षमता है। हमें लगता है कि ये बात आपको समझ में आई होगी। ये टीयर टू का सवाल है, वन का नहीं है। तो कैलकुलेशन कुछ भी नहीं है, अगर एक दो लाइन हम बढ़ा के लिख रहे हैं तो आपके लिए कि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए, किसी तरह का दिक्कत नहीं हो। देखिए दूसरा प्रश्न क्या है, जरा सा आप लोग ध्यान देंगे। आइए क्वेश्चन नंबर दो पे ध्यान दीजिए, जिनको दिक्कत है एक बार फिर से इसको आप दोहरा लीजिएगा क्लास समाप्त होने के बाद। देखो भाई दूसरा सवाल क्या है, तो देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है, देखिए स्क्रीन पे सवाल आ चुका है, एक बार पहले पढ़िए इसको आप। भाई अगला सवाल कहता है, दो नल एक टंकी को क्रमशः 24 घंटे तथा 48 घंटे में भर सकते हैं। दो नल एक टंकी को क्रमशः, मतलब अलग-अलग टाइम दिया है कि एक 24 घंटा में भरता है, दूसरा 48 घंटा में भरता है। दोनों नलों को एक साथ खोल दिया जाता है, कहता है दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि टंकी में एक छिद्र होने के कारण जितना समय में उसे भर जाना चाहिए था उससे 4 घंटा अधिक समय लगा। अकेले छिद्र भरे हुए टंकी को कितने समय में खाली कर देगा?
सबसे पहली बात है, आप जब तक क्वेश्चन को समझेंगे तब काम नहीं चलेगा। अब एक बात समझिए कि दो नल है, एक 24 घंटा में अकेले भरता है, एक 48 घंटा में अकेले भरता है। दोनों नल को क्या किया, खोल दिया गया एक साथ, दोनों भरने वाला था, लेकिन बाद में पता चला कि टंकी में एक छेद था, और छेद रहने की वजह से हुआ क्या कि जितना टाइम में इन दोनों को भरना चाहिए था उससे क्या किया कि चार घंटा ज्यादा समय लग गया। तो अब आपसे पूछता है कि अगर टंकी पूरी तरह से भरी हुई हो और अगर छेद को हम खोल दें तो कितना टाइम में वो छेद पूरी भरी हुई टंकी को खाली कर देगा। देखिए कोई बड़ा चीज नहीं है, आपको क्या करना होगा देखिए बताते हैं। सबसे पहला बात तो यह है कि आपको छेद को समझना होगा, नल छेद को आप नल समझिए। कैसे बनाएंगे सवाल को मैं आपको बता रहा हूं। देखो भाई, आप ये समझिए कि एक नल ए है और ये कहता है कितना, तो 24 घंटा में अकेले भरता है। अच्छा दूसरा नल बी है, ये कितना भाई, तो ये 48 घंटा का समय लेता है। अच्छा एक बात बताइए, ये दोनों एक साथ चालू हुआ था, अगर टंकी में छेद नहीं होता तो आप बताइए कि ये दोनों कितना टाइम में भर देता भाई। तो सर एलसीएम हो जाएगा 48। इन दोनों का रेशियो छोटा सा देखिए निकाल लेते हैं भाई यहाँ पे, तो इन दोनों का कितना, 24 दूनी 48, एक अड़तालीस का 48, तो यानी ए प्लस बी का देखिए टाइम हम निकाल रहे हैं, ए प्लस बी का टाइम, तो 48 और दो एक कितना हो गया तीन, यानी कितना 16 घंटा में अगर छेद नहीं होता टंकी में तो 16 घंटा में ये पानी को भर देता। अब देखिए प्रश्न किस रूप में आ गया मैं आपको बताता हूं, बात समझेंगे। अगर छेद नहीं होता 16 घंटा में दोनों भर देता, लेकिन कहता है टंकी में एक छेद था, और हम आपको बताएं छेद को आप क्या मान लीजिए, पता है आपको, नल मान लीजिए। और टंकी में छेद था तो जितना समय में भरना चाहिए था चार घंटा ज्यादा समय लगा। यानी अब कहने का मतलब हो गया कि ए प्लस बी प्लस कितना हो गया सी, सी मतलब वो छेद के बारे में बोल रहे हैं। अब ये तीनों चालू था तब 16 घंटा नहीं चार घंटा ज्यादा समय लगा, यानी कितना लग गया भाई, तो ये देखिए 20 घंटा समय लग गया है ना, चार घंटा ज्यादा समय लग गया। सी को हम मान लिए कि छेद था वो, है ना भाई, भरने में लास्ट में टंकी हिला के भर ही गया, इसलिए ये पूरा आपका देखिए पॉजिटिव होगा, ये लास्ट में टंकी आपका भर गया, ये हो गया। और बताइए अगर ए अकेले कितना टाइम में भरता है भाई, तो ए कितना टाइम में भरता है, या फिर आपको पता है ए के बाद छोड़िए, आपको पता है कि ए प्लस बी अगर चालू रहता है कितना 16 घंटा में भरता है, है ना भाई, ए प्लस बी 16 घंटा में, लेकिन टंकी में छेद होने के कारण चार घंटा ज्यादा नहीं, कितना लग गया 20 घंटा। अब यहीं से देखिए सवाल आपका बन जाएगा, सी का मान निकाल लीजिए, बोलिए एलसीएम कितना हो जाएगा, तो एलसीएम हो जाएगा सोलह पच्चीस अस्सी हो जाएगा। ये देखिए आपका यहाँ से रेशियो निकाल लीजिए, तो ये देखिए आपका हो जाएगा ए प्लस बी प्लस कितना हो जाएगा सी, और यहाँ पे कितना हो जाएगा तो ए प्लस कितना हो जाएगा बी। अब यहाँ से बोलिए बीस चौक कितना हो गया अस्सी, सोलह पच्चीस कितना हो गया अस्सी। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, आप बताइए यहाँ पे पाँच पानी जा रहा है, यहाँ पे चार पानी, और ये सी आपका क्या है पता है, खाली करने वाला नल है ये, ये तो छेद है आपका। तो सी का वैल्यू निकालिए, कैसे निकलेगा, तो A plus B plus C में ए प्लस बी घटा दीजिए, बोलिए कितना हो गया माइनस वन, यानी कहने का मतलब एक पानी खाली कर रहा है, और ये दोनों पाँच को डाल रहा है तो बच कितना रहा है चार को, तो सी का वैल्यू कितना हुआ माइनस वन, यानी सी जो है एक पानी खाली करता है, एक पानी खाली करता है कितना घंटा में, एक घंटा में। तो आप बताइए कितना पानी है टंकी में, तो सी जो है सो सी का टाइम, सी को खाली करने में कितना समय लग जाएगा, सी का टाइम निकालना है, तो अस्सी बटा एक यानी कितना हो गया अस्सी घंटा। आपको बताए थे माइनस का यूज कैलकुलेशन में हम नहीं करेंगे, बस यही इस प्रश्न का उत्तर है। अस्सी घंटा में जो वो छेद जो आपका सी हम माने थे वो पूरी भरी हुई टंकी को खाली कर देगा। आइए हम आगे चलते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला प्रश्न क्या है, तो हमें लगता है कि ये बात आप समझ गए होंगे और एकदम छोटा सा कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन तो है ही नहीं भाई, इतना भी अगर नहीं करेंगे तो आपको समझा नहीं पाएंगे हम। देखिए अगला सवाल क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप ध्यान देंगे। देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है भाई, सभी लोग स्क्रीन पे देखिए सवाल आ चुका है, आप समझेंगे उसको। कहता है एक हौज सामान्यतः आठ घंटों में भर जाता है, लेकिन उसकी तली में एक छेद होने के कारण उसके भरने में दो घंटा ज़्यादा समय लगते हैं। तदनुसार पूरा हौज भरा हो पर उसके छेद से रिसाव के कारण उसे खाली होने में कितना समय लगेगा। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस इतनी सी बात कहता है एक हौज समानता आध घंटा में भर जाता है, लेकिन जब छेद उसमें, जब उसकी तली में एक छेद होने के कारण उसे भरने में दो घंटा ज़्यादा समय लगता है। तो आप कुछ मत कीजिए। और फिर कहता है उसी छेद से पूरा हौज को खाली करने में कितना समय लगेगा। छेद को आप मानिए निकासी नल, उसको नल ही समझिए आप। आप ये समझिए एक हौज समानता एक नल था, आठ घंटा में भर जाता है। अब मान लीजिए कि बी जो है वो निकासी नल है, छेद है बी। अब कहता है अगर उसमें छेद अगर चालू रह जाता है, है ना, तो कहता है दो घंटा ज़्यादा समय लगता है, यानी ए प्लस बी, प्लस इसलिए कि बी को हम मान लिए निकासी नल, और तब कहता है बाबू दो घंटा ज़्यादा यानी कितना घंटा, दस घंटा। तो अब कहता है कि बी के द्वारा पूरा भरा हुआ हो उसको खाली करने में कितना समय लगेगा। ये आपका निकासी नल है, ये कौन सा नल है भाई, निकासी नल है। तो आप बताओ भाई इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, तो सर इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा चालीस। बस बन गया सवाल, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे ए है और यहाँ पे क्या है भाई, तो देखिए ए प्लस कितना हो गया, बी हो गया। अब बताइए आठ पचे कितना हो जाएगा, तो चालीस हो जाएगा, और दस चौक कितना हो जाएगा, चालीस। हमको किसका मान चाहिए, बी का, तो बी का मान निकालिए, तो ए प्लस बी में ए घटा दीजिए। तो आप एक बात समझिए कि चार माइनस पाँच यानी कितना हो गया, माइनस वन, यानी बी जो है ना बी जो है भाई एक घंटा में एक पानी खाली करता है, तो आप बताइए पूरा पानी खाली करने में कितना समय लग जाएगा बी को, तब बी का टाइम निकल जाएगा चालीस बटा कितना एक, यानी कितना घंटा हो गया तो चालीस घंटा। तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे भाइयों वो आपका हो जाएगा चालीस घंटा। इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा चालीस घंटा। आइए देखिए अगला सवाल क्या है, सभी लोग ध्यान देंगे। देखिए स्क्रीन पे सवाल आ चुका है, आप लोग जरा इसको पढ़िए, सवाल को पढ़िए। देखो भाई अगला प्रश्न क्या कहता है मैं आपको बताने जा रहा हूं। देखो भाई सवाल क्या है। अगला प्रश्न कहता है यदि दो नलियां एक साथ चालू हो तो टंकी बारह घंटा में भर जाती है। दो नलियां एक साथ चालू हो तो टंकी बारह घंटा में भर जाती है। उनमें एक नली उस टंकी को दूसरी की अपेक्षा दस घंटा अधिक गति से भरती है, अधिक गति से भरती है। उनमें से कहता है एक नली टंकी को दूसरी की अपेक्षा दस घंटा अधिक तेजी से भरती है। तदनुसार वह तेज गति वाली नली अकेली उस टंकी को कितने घंटा में भर देगी। कोई बात नहीं, सवाल को समझिए आप। आप इतनी सी बात समझिए कि दो नलियां एक साथ चालू हो तो बारह घंटा में कहता है टंकी क्या होता है, भर जाती है। ठीक है भाई, बारह घंटा में आपका टंकी भर जाता है। लेकिन कहता है देखिए दोनों एक साथ चालू रहेगा तो बारह घंटा में टंकी भर जाएगा। यानी कहने का मतलब है कि ए प्लस बी दोनों एक साथ चालू रहेगा तो बारह घंटा में आपका टंकी भर जाएगा। अब इसमें दोनों में से कहता है एक नली जो है, पहला नली जो है वो दूसरी की अपेक्षा दस घंटा अधिक गति से भरती है। देखिए दस घंटा अधिक गति से मतलब हुआ कि उसके स्पीड ज़्यादा होगा, तो दस घंटा अधिक गति का मतलब हुआ कि अगर दूसरा नली एक्स टाइम ले रहा है, एक्स, एक्स घंटा समय ले रहा है, तो पहला नली क्या होगा बताइए आप लोग, क्या होगा पहला? अगर दूसरा नली एक्स घंटा ले रहा है और ये पहला जो है दूसरा दूसरी की अपेक्षा दस घंटा अधिक तेजी से भरता है, इसका मतलब हो जाएगा एक्स माइनस टेन हो जाएगा भाई। इस बात को समझिए आप पहले, एक्स माइनस टेन हो जाएगा, क्योंकि ये दस घंटा अधिक तेजी का मतलब हुआ कि जितना भी टाइम ये लग रहा है उससे दस घंटा कम समय लेगा, है ना। ये नहीं कि प्लस कर दे, गति है ना, अधिक गति, गति का मतलब टाइम कम लेगा, इसका स्पीड ज्यादा होगा, है ना, तो टाइम कम लेगा, ऐसे हो जाएगा। देखो इससे कोई मतलब यहाँ पे अभी नहीं है, आप इन दोनों का एलसीएम ले लो, बोलो कितना हो जाएगा, x इंटू एक्स माइनस कितना हो जाएगा टेन। अब आपके पास देखिए दो रेशियो है भाई, ध्यान देंगे आप, एक तो आपका ए है और दूसरा कितना है, तो फिर यहाँ पे आपका हो गया बी। तो सेकंड जो आपका हो जाएगा यहाँ पे, ये देखिए कितना हो जाएगा बी। अब बताइए भाई भाग देंगे इसमें तो यहाँ कितना बचेगा एक्स, इससे भाग देंगे एक्स माइनस कितना बचेगा टेन। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, आप ही बताइए कि भाई आप ये समझिए दोनों मिलकर एक साथ चालू रहता है, बारह घंटा में टंकी भर जाता है। अब टोटल टंकी में यही कैपेसिटी आपका हो गया, तो हमें ये लगता है कि आप ये लिख सकते हैं यहाँ पे x into x minus ten, total water हो गया, टोटल कैपेसिटी।
और ये दोनों 12 घंटा में टंकी को भर देता है। अगर दोनों एक साथ चालू रहेगा तो एक घंटा में कितना पानी भरेगा, दोनों को जोड़ दीजिए, ये तो आपका वाटर ही होता है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो टू एक्स माइनस कितना हो जाएगा टेन। तो दोनों एक साथ अगर चालू रहेगा तो यानी कहने का मतलब एक घंटा में इतना पानी भरेगा और 12 घंटा में पूरा टंकी भर देता है। तो आप बताइए टोटल वाटर यहाँ हो गया, अब बराबर अगर 12 गुना कर देंगे इसमें तो टोटल वाटर बराबर टोटल वाटर, तो आपको इसमें 12 गुना करना होगा, यहाँ बराबर करके लिखना होगा twelve into two x minus कितना टेन। आप बात को समझिए भाई, 12 घंटा में टंकी भरता है, एक घंटा में दोनों मिलकर इतना पानी भरेगा तो इतना गुने 12 तो टोटल वाटर हो गया, अब बराबर टोटल वाटर। बस आप इन दोनों को यहाँ से हल कर लीजिए, तो ये देखो भाई हो जाएगा एक्स का स्क्वायर और माइनस कितना हो जाएगा टेन एक्स, बाकी इधर देखिए कितना हो जाएगा बारह दूना चौबीस, तो माइनस कितना इधर ले आएंगे, इसको खींच लेंगे इसको इधर ला करके, तो ये देखिए यहाँ पे हो गया माइनस चौबीस एक्स और फिर इधर हो जाएगा प्लस कितना हो जाएगा भाई तो एक सौ बीस हो जाएगा। बस इतनी सी बात है, एक्स का स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा थर्टी फोर एक्स प्लस कितना वन हंड्रेड ट्वेंटी और इक्वल टू यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यहाँ भी जीरो। इसको तोड़ दीजिए तो तीस चौक यानी माइनस कितना हो जाएगा तीस एक्स और माइनस कितना हो जाएगा फोर एक्स। आपको पता है भाई हमसे कौन क्या पूछ रहा है, तो उस टंकी को कितने घंटे, मतलब इसमें पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है मैं आपको ये बता रहा हूँ, तेज गति वाली नली, तेज गति वाली तो यही इसी का मान निकालना है। तो आप समझिए x का दो मान आ रहा है, एक तो आ रहा है देखिए x का मान कितना आ रहा है तीस आ रहा है भाई, और दूसरा x का मान आ रहा है फोर, लेकिन ये आपका गलत होगा क्योंकि हमसे इसका मान पूछ रहा है। तो आप बताइए भाई अगर चार पुट करेंगे तो नेगेटिव में आएगा तो ये गलत हो जाएगा, तो ये वाला x का मान आपका सही है। और हमसे पूछ रहा है तेज गति वाला भरने में कितना से, तो तीस माइनस दस यानी कितना बीस घंटा। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बीस घंटा। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, एक लाइन का कैलकुलेशन है, ज़्यादा लंबा तो है नहीं भाई। आइए हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सभी लोग विद्यार्थी जितने भी हैं सभी लोग ध्यान देंगे, क्वालिटी वाला क्वेश्चन आपको पढ़ाया जा रहा है। आपको अगर मन नहीं लग रहा है पढ़ने में भाई तो हमें लगता है कि आप जो है डरते हैं, मुसीबतों का सामना करने से आपको डर लगता है। जो लेवल का सवाल मैं आपको पढ़ा रहा हूँ यही पूछे जाते हैं एग्जाम में, क्योंकि एग्जामिनेशन का जो क्वेश्चन है उसी को हम उठा करके आपको पढ़ा रहे हैं, कोई फालतू सवाल नहीं, कहीं से क्वेश्चन हम आपको नहीं दे रहे, हम आपको ऐसे सवाल को पढ़ा रहे हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। बस इतनी सी बात समझिए, वो भी हाल फिलहाल करेंट, ऐसा नहीं कि पचास साल पुराना क्वेश्चन आपको हम पढ़ा रहे हैं। आइए हम आगे चलते हैं, अगला सवाल देखिए क्या कहता है। किसी हौज को पाइप ए छः घंटा में तथा पाइप बी आठ घंटा में भर सकता है।
दोनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाता है, किंतु दो घंटे बाद पाइप एक को बंद कर दिया जाता है। हौज के शेष भाग को भरने में बी को कितने घंटे का समय लगे? बहुत सिंपल क्वेश्चन ये आपका आ गया, बहुत एकदम आसान सवाल है। एक कहता है छः घंटा समय लगता है भाई, अच्छा बी कितना लगता है बताइए, तो आठ घंटा का समय लगता है। दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है। सबसे पहली बात आप इन दोनों का एलसीएम ले लो, बोलो भाई एलसीएम कितना हो गया चौबीस। अब यहाँ पे दोनों का रेशियो निकाल लीजिए, तो देखिए ए अनुपात कितना हो गया बी। अब बोलिए छः चौक कितना हो गया चौबीस, आठ तिया है कितना हो गया चौबीस, है ना। अब मैं आपसे एक बात पूछता हूं, दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है, कहने का मतलब यह है दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाता है, ये देखिए आपका एक साथ खोल दिया जाता है। दो घंटे बाद, तो ये देखिए आपका दो घंटे बाद हो गया, एक को बंद कर दिया जाता है, तो बोलिए एक को बंद करेगा तो चालू कौन रहेगा भाई, तो बी रह जाएगा यहाँ पे, है ना। तो कहता है शेष हौज को भरने में बी को कितना समय, तो टी समय, इसको टी मान लीजिए, टी हो गया। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आप एक बात बताओ, टोटल वाटर कितना है चौबीस, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया भाई चौबीस, ट्वेंटी फोर इक्वल टू, आप बताइए ए प्लस बी कितना दो घंटा तक चला, तो आप बताइए कि यहाँ एक घंटा में दोनों मिलकर कितना पानी, एक घंटा में चार, एक घंटा में तीन, चार तीन सात, तो सात दूनी कितना हो गया चौदह, तो चौदह प्लस कर देंगे। टी समय तक चला, एक घंटा में तीन पानी, टी घंटा में कितना थ्री टी, बस टी का मान निकाल लीजिए, तो थ्री टी इक्वल टू कितना हो गया भाई, तो दस हो गया, तो टी इक्वल टू हो गया टेन बाई थ्री हो गया, तो तीन पूर्णांक एक बटा कितना हो गया तीन घंटा, तीन पूर्णांक एक बटा तीन घंटा, तीन पूर्णांक एक बटा तीन घंटा, यही इस प्रश्न का उत्तर है। आगे हम चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, सभी लोग ध्यान देंगे, बड़ा सिंपल क्वेश्चन था ये। देखिए अगला सवाल देखिए फिर से स्क्रीन पे आ गया होगा, जरा सा आप लोग उस पर ध्यान दीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, सभी लोग ध्यान देंगे और एकदम रेगुलर मैथ पढ़ाएँगे और पूरा ए टू जेड पढ़ा देंगे मैथ, जितना भी मैथमेटिक्स होता है वो आपको सारा हम यूट्यूब पे डाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं। अर्थमेटिक पूरा ए टू जेड रेशियो से लेकर के जहाँ तक होता है वो। और लेकिन भाई यही है कि आपको थोड़ा दिमाग लगाना होगा, यहाँ हमारे यहाँ ऐसे काम नहीं चलेगा। देखिए अगला प्रश्न क्या है, कहता है एक नल किसी टंकी को छः घंटा में भर सकता है, जब टंकी आधी भर जाती है तो इसी प्रकार के तीन और नल खोल दिए जाते हैं, तो टंकी को पूरा भरने में कुल कितना समय लगा। अब एक बात समझिए आप कि एक नल किसी टंकी को छः घंटा में भर सकता है, एक नल, मान लीजिए ए नल है, किसी टंकी को छः घंटा में भर सकता है। जब टंकी आधी भर जाती है तो इसी प्रकार के तीन और नल खोल दिए जाते हैं। तो कहता है टंकी को पूरा भरने में कुल कितना समय लगा। तो आप ये समझिए तीन और नल मतलब बी सी डी, और इसी प्रकार का तीन और नल खोल दिए जाते हैं। मतलब इसी प्रकार का ई भी अकेले छः घंटा में भरेगा टंकी, ई भी छः घंटा में, ई भी छः घंटा में। यानी जैसे पहले एक किसी टंकी को छः घंटा में भर सकता है, जब टंकी आधा भर जाता है, जब टंकी आधा भर जाता है, इसी प्रकार के तीन और नल खोल दिए जाते हैं। तीन और नल खोलने का मतलब है कि क्षमता इसी के इतना होगा इन तीनों का। ठीक है भाई, अब देखिए मैं सवाल को हल कर रहा हूं। आप इन सब का एलसीएम लेंगे तो पता आपको छः ही आएगा। और देखिए एक दो तीन चार, आप हमारी बात को समझिए, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात कितना हो गया डी, कितना हो जाएगा भाई one is to one is to one is to कितना हो गया वन। अब आप, अब मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, ये बताइए कि ये जो नल है ए, ये वाला, ये अकेले टंकी को भरने में कितना छः घंटा में पूरा टंकी भर देगा, लेकिन जब आधा टंकी भर जाता है तो मैं आपसे पूछता हूँ आधा, तो आधा का मतलब कितना हो गया भाई तीन। आधा टंकी भरने में इसको पहले कितना समय लगेगा, आधा टंकी भरने के बाद ना चारों नल खुलेगा, तो आधा मतलब तीन। तो आप बताइए कि आधा नल भरने में जो है सो एक को जो टाइम लग जाएगा, आधा नल भरने में एक को जो टाइम लग जाएगा वो तीन बटा एक यानी कितना हो गया भाई तीन घंटा। लेकिन अभी टंकी भरा नहीं है, लेकिन आधा नल भरने में एक को जो समय लग जाएगा वो तीन घंटा, क्योंकि भाई ये आधा भरने के बाद आधा जब भर फिर चारों को चालू कर दिया गया। तो अब बताइए छः में से आधा तीन तो भर गया, अब आपके पास कितना बच रहा है, तो तीन बच रहा है सर जी, है ना। छः में से जैसे तीन तो हो गया, छः में से तीन हो गया, अब कितना बच रहा है तीन। और अब ये तीन जो पानी बच रहा है इसको भरने के लिए सबको खोल दिया गया, तो अब कितना टाइम लगेगा आधा आधा भरने में, तो एक दो तीन चार, एक घंटा में चार पानी, तो तीन बटा कितना चार, इतना घंटा लग जाएगा। लेकिन इसको मिनट में चेंज कर लीजिए, बोलिए कितना हो जाएगा, पंद्रह तिया है पैंतालीस, तो ये देखिए आपका हो गया पैंतालीस मिनट। तो टोटल टाइम होगा तीन घंटा कितना पैंतालीस मिनट। तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा मेरे प्यारे भाइयों, इसका जो आंसर हो जाएगा ये देखिए आपका हो जाएगा तीन घंटा पैंतालीस मिनट। इतना आसानी से आप प्रश्न को हल कर सकते हैं, एकदम एक लाइन में, कैलकुलेशन बिल्कुल नहीं है और आप इतना कर ही सकते हैं। इतना भी नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा बताओ।
आइए हम अगला प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। देखो अगला सवाल क्या है भाई, सभी लोग ध्यान देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे आ चुका है, आप लोग जरा सा बात को समझिए। तो अगला प्रश्न में देखिए इतनी सी बात इसमें लिखा हुआ है कि एक पाइप किसी पानी के टैंक को अन्य पाइप की तुलना में तीन गुना तेजी से भरता है। ये क्षमता की बात हो रही है, है ना। एक पाइप किसी, एक पाइप किसी पानी के टैंक को अन्य पाइप की तुलना में तीन गुना तेजी से भरता है। यदि दोनों पाइप मिलकर खाली टैंक को पूरा भरने में 36 मिनट ले तो धीमी रफ्तार वाला पाइप अकेले टैंक को भरने में कितना समय लेगा। अब हमारी बात को समझिए, देखो क्या कहता है, एक पाइप किसी पानी के टैंक को अन्य पाइप की तुलना में तीन गुना तेजी से भरता है। ये क्षमता की बात हो रही है भाई। जैसे ये ए, ए हो गया, ये पाइप कितना हो गया भाई बी, तो ये जो है ना ये दूसरे पाइप की तुलना में तीन गुना तेजी से, कहने का मतलब ये अगर एक पानी डालेगा तो ये कितना पानी डालेगा, तीन पानी, तीन गुना तेजी से, मतलब इसके तिगुना पानी ये डालेगा। कौन, ए। एक पाइप किसी पानी के टैंक को अन्य पाइप की तुलना में तीन गुना तेजी से भरता है, यानी ये एक पानी डालेगा तो ये तीन पानी डालेगा। अब कहते हैं दोनों पाइप मिलकर खाली टैंक को पूरा भरने में 36 मिनट, तो आप टोटल वाटर निकाल लीजिए। आप total water, total water, total water कितना उसमें रहेगा, तो 36 मिनट में भरता है। बोलिए एक मिनट में दोनों मिलकर कितना पानी भर देगा, चार पानी, और 36 मिनट तो 36 मल्टीप्लाई कर दे, टोटल वाटर हो गया। अब आपसे कहता है कि धीमी रफ्तार वाला पाइप अकेले टैंक को भरने में कितना समय, तो धीमी रफ्तार तो इसी का है, तो बोलिए बी कितना समय लगेगा भरने में, तो टोटल यानी एक, एक मिनट में कितना पानी, एक पानी भरता है, तो कहने का मतलब इतना पानी भरने में कितना समय लग जाएगा, तो एक से भाग दे दीजिए आप, तो चार गुने छत्तीस भागा कितना एक, यानी ये कितना हो गया 144 मिनट। अब इसको घंटा में चेंज कर लीजिए, तो ये देखिए आपका हो जाएगा दो घंटा चौबीस मिनट। इस प्रश्न का उत्तर जो हो जाएगा, बहुत सिंपल क्वेश्चन था और एक लाइन का सवाल है, दो घंटा चौबीस मिनट, और इससे अब कोई जो है आसान तरीका नहीं होता है। आइए अगला प्रश्न बहुत ही, आ, जबरदस्त क्वेश्चन है, थोड़ा सा बड़ा सवाल है, सीजीएल टीयर टू का प्रश्न ये पूछा हुआ है। देखो भाई क्या है सवाल को जरा सा देखिए आप, हाई लेवल पढ़ो भाई, लो लेवल में लॉकडाउन समाप्त होने के बाद आपको जगह मिलने वाला नहीं है, इस बात को समझिए आप। जो भाग रहे हैं भागिए नहीं, भाग को बदलिए, आप बात को समझिए। इतना जबरदस्त भीड़ अटैक करेगा आपके ऊपर कि आपको भागने के लिए जगह नहीं मिलेगा वहां पे, इसलिए करके क्वेश्चन भयानक भयानक पढ़िए आप, तभी कुछ हो सकता है। ऐसे नॉर्मल क्वेश्चन पढ़ने से कुछ नहीं होगा। हाँ, जीरो से हम स्टार्ट जरूर करते हैं, लेकिन लेवल बहुत हाई तक जाता है। देखिए अगला सवाल क्या है, पानी से पूरी तरह भरे हुए पानी के घनाकार टैंक से यदि चौसठ बाल्टी पानी निकाल लिया जाता है तो एक बटा तीन टैंक पानी से भरा रह जाता है, है ना भाई। यानी घनाकार टैंक है, चौसठ बाल्टी पानी जब निकालता है ना तो एक बटा तीन भाग टैंक भरा रह जाता है। टैंक की प्रत्येक भुजा की लंबाई 1.2 मीटर है। माना कि बाल्टियां समान माप की है तो प्रत्येक बाल्टी में पानी का आयतन कितना होगा। हालांकि ये क्वेश्चन थोड़ा मेंसुरेशन पे भी चला जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, आप जरा इन चीज़ों को समझिए। देखिए, अगर कोई आपसे कहा घनाकार टैंक है, है ना भाई, लास्ट में कहता है प्रत्येक बाल्टी में पानी कित, आयतन कितना, कितना लीटर प्रत्येक बाल्टी में पानी होगा। देखिए, सबसे पहली बात, ये सवाल बनेगी कैसे? सबसे पहली बात आपको ये पता करना होगा कि आखिर उस टैंक में कितना बाल्टी पानी रह सकता है। पहले आप ये निकालिए आप कि उस टैंक में कितना बाल्टी पानी, मैक्सिमम कितना बाल्टी रहेगा। तो आप इन चीज़ों को समझिए पहले आप कि एक चौंसठ बाल्टी पानी निकालने के बाद एक बटा तीन भाग क्या हो गया बोलिए, तो भरा रह गया। तो आप इस चीज़ को समझिए, एक बटा तीन भाग भरा रह गया। तो देखिए टोटल कैपेसिटी उस टंकी की कितना पता है आपको, तीन है। और सोचिए कि टोटल कैपेसिटी तीन है और उसमें पानी अभी है कितना, एक बटा तीन भाग भरा रह गया निकालने के बाद। इसका मतलब टोटल कैपेसिटी टंकी का तीन है और उस टंकी में अभी पानी है कितना, एक, तो बोलिए निकला कितना, दो। तो ये देखिए आपका हो गया दो यूनिट बराबर कितना हो गया, चौंसठ। तो बोलिए एक का मान कितना हो जाएगा भाई, तो बत्तीस हो जाएगा। तो एक का मान हो गया थर्टी टू हो जाएगा। तो आपको टोटल कैपेसिटी निकालना है टंकी का, तो तीन यूनिट, तो तीन यूनिट बराबर हो जाएगा तीन गुने कितना, बत्तीस, तो यानी ये कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स लीटर, इतना बाल्टी पानी जो है सो उस टंकी की क्षमता है, इतना बाल्टी पानी उसमें है। टोटल पानी कितना है, छियानवे बाल्टी पानी है। अब क्या कहता है, कहता है कि प्रत्येक भुजा कितना 1.5 मीटर है, तो यानी कि प्रत्येक भुजा ए बराबर कितना है, तो 1 पॉइंट कितना है, तो 2 मीटर, सॉरी 1.2 मीटर प्रत्येक भुजा का मान है। तो आपसे पूछता है, तो पहला नंबर तो यह है कि आप क्या कीजिए कि टंकी का पहले आयतन निकाल लीजिए आप। सबसे पहली बात है टंकी का आयतन। लेकिन एक बात और समझिए, ये मीटर है तो इसको आप सेंटीमीटर में चेंज कर लो भाई, तो बोलो कितना हो जाएगा, तो 120 सेंटीमीटर है ना। अब अगर वॉल्यूम निकालेंगे, घन, घन का जो आयतन होता है एक क्यूब, तो आप बताइए 120 गुने 120 गुने 100 कितना हो गया, 20। ये आयतन इतना सेंटीमीटर क्यूब हो गया ये, ठीक है भाई। अब आपसे पता है कि इतना सेंटीमीटर क्यूब में कितना बाल्टी पानी है, छियानवे बाल्टी पानी है। आप समझ रहे हैं ना, प्रत्येक भुजा इतना मीटर था, सेंटीमीटर में चेंज कर लिए, टोटल टंकी में इतना बाल्टी पानी है, एक बाल्टी में कितना लीटर पानी रहेगा यही आपसे पूछ रहा है। आयतन निकाल लिए, इतना हो गया। अब बात है बाबू एक बाल्टी का आयतन कितनी, टोटल टंकी का आयतन है। अगर एक बाल्टी का हम आयतन निकालें, एक बाल्टी का आयतन हम निकालेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा, 120 गुने 120 गुने 120 में आपको भाग देना होगा 96 से। तो आप बोलिए 10 बरोठ कितना हो गया छियानवे, पंद्रह अट्ठी कितना हो गया बीस सौ से। आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 15 गुने 12 यानी कितना हो जाएगा भाई 180, डबल जीरो दे दीजिए। ये देखिए इतना सेंटीमीटर क्यूब है, लेकिन इसको बदलना होगा, एक बाल्टी का आयतन है इतना सेंटीमीटर क्यूब, इसको बदलना होगा लीटर में। तो आपको ये पता होनी चाहिए भाई कि 1000 सेंटीमीटर क्यूब अब बराबर होता है 1 लीटर। तो आप बताइए इतना क्यूब बराबर कितना लीटर होगा। इसको लीटर में चेंज करना हो तो आप क्या कीजिए 1000 से इसको डिवाइड कर दीजिए, तो ये देखिए कट जाएगा, यानी 18 लीटर। इस प्रश्न का जो उत्तर होगा मेरे प्यारे भाइयों 18 लीटर। ये सवाल रिपीट भी हो सकता है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन था, टीयर 2 का सवाल था, आप इसको नोट करेंगे। हम आगे चलते हैं भाई, सभी लोग ध्यान देंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, आइए देखिए अगला प्रश्न क्या है, जरा सा इस पे आप ध्यान देंगे। तो ये सब क्वेश्चन यूनिक सवाल है और आपको अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो आपको पूरा जो है टाइम एंड वर्क आपको देखना होगा। पाइप एंड CISTERN, कम से कम पाइप एंड CISTERN का पहला वीडियो से आप उसको देखिए, आपको समझ में आएगा। आइए अगला सवाल देखिए क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्क्रीन पे सवाल है, आप जरा इसको पढ़िए। पानी का एक नल किसी टब को पी घंटे में भर सकता है और नीचे लगा सिंक उसे क्यू घंटे में खाली कर सकता है। और फिर प्रश्न में कहता है कि P less than Q, ये बात लिखा हुआ है, और नल एवं सिंक दोनों खुले हो तो टब आर घंटे में भरेगा, तो कौन सा कथन सत्य है। इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, आपको दिख रहा होगा, ये चारों ऑप्शन में कौन सा सत्य है। भाई यहाँ देखिए बेसिक नियम का इस्तेमाल होता है, आप इन चीज़ों को समझिए कि एक नल जैसे ये देखिए भरने वाला ए है और ये क्या करता है कि पी घंटा में भर देता है। ए जो नल है ये पी घंटा में टंकी को भर देता है, ये देखिए पी घंटा में टंकी को भरता है। और दूसरे सिंक लगा हुआ है, मान लीजिए वो बी है, और ये क्यू घंटा में क्या करता है, खाली करता है। तो ये मैंने क्या किया भाई, मैंने इसको मान लिया माइनस बी। अब सवाल ये कि दोनों अगर एक साथ चालू रहता है तो कहता है आर घंटा में टंकी भर जाता है। तो आप इन चीज़ों को समझिए पहले आप कि पी लेस देन क्यू, आप बताइए कि भरने वाला कम टाइम लग लगा रहा है, अगर, अगर पूरी तरह से टंकी खाली है तो ये, ये पी लेस देन क्यू का मतलब है कि पी का जो टाइमिंग है वो कम है।
यानी ये कम ही टाइम में, जितना टाइम में ये भरता है उससे ज़्यादा समय लग जाता है बी को खाली करने में। तो भरने की क्षमता ज़्यादा है, खाली करने की क्षमता कम है। अगर ये दोनों चालू रहेगा तो टंकी आपका क्या होगा, भरेगा ही भाई, क्योंकि इसकी क्षमता ज़्यादा है। यहाँ पे P less than Q का मतलब है कि अगर ये 8 घंटा होगा तो ये 10 घंटा होगा, तो ये 8 घंटा में भरता है और ये 10 घंटा में खाली करता है। इसका मतलब इसकी क्षमता ज़्यादा, इसकी क्या है, कम है। अगर भरने वाले की क्षमता ज़्यादा और दोनों एक साथ चालू है तो लास्ट में टंकी आपका भरेगा। वही बात यहाँ पे तो बस मान लिए थे हम, तो हम इसको लिख सकते हैं one by P, one by P, अब माइनस कर देंगे वन बाई क्यू। अब बराबर कहता है टंकी भर जाता है आर घंटा में, तो बराबर वन बटा कितना हो जाएगा आर. बस यही इस प्रश्न का उत्तर है। देखिए ऑप्शन में बी नंबर में ये बात लिखा हुआ है, आपका उत्तर हो जाएगा बी नंबर। इसको बस समझना होगा, ये बेसिक नियम से आपको एक लाइन में करना पड़ेगा, है ना भाई। एक घंटा में एक बट्टा पी पानी भरेगा और एक घंटा में बी एक बट्टा क्यू खाली करेगा, लेकिन लास्ट में भर जाता है तो दोनों भरेगा लास्ट में टंकी, तो कितना आर घंटा में, तो वन बट्टा आर पानी इतना भाग भरेगा और ये दोनों भाग आपस में क्या होगा, बराबर हो जाएगा, है ना। एक घंटा में भरा हुआ भाग, एक घंटा में भरा हुआ भाग, ये बराबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। आइए हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए आज का अंतिम सवाल है, इसके बाद हम फिर हम आपसे कल मिलेंगे और मैं आपको बता दूं कल आपका पाइप एंड सिस्टम पूरी तरह से समाप्त कर देंगे और अगला टॉपिक आपका होगा टाइम एंड डिस्टेंस होगा। आइए देखिए अगला प्रश्न क्या कहता है, जरा सा बात को समझेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो अगला प्रश्न देखिए बस इतनी सी बात इसमें लिखा हुआ है, एक पाइप एक टैंक को 24 घंटा में भर सकता है, ताल में तल में रिसाव के कारण 36 घंटा में भरता है। देखिए एक पाइप कहता है एक टैंक को 24 घंटा में भर सकता है, तल में रिसाव के कारण यह 36 घंटा में भरता है। यदि टैंक आधा भरा हुआ हो, यदि टैंक आधा भरा हुआ हो तो उस रिसाव से टैंक को खाली करने में कितना समय, कितना समय में खाली होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, तो आप जरा सा इन चीज़ों को समझिए। 24 घंटा में अकेले ये भर सकता था, ये 24 घंटा में अकेले भर सकता था, लेकिन तल में रिसाव होने के कारण 36 घंटा में भरता है। तो तल मान लीजिए बी, तो रिसाव मतलब क्या, उसको नल ही मान लेंगे, जो रिसाव उसको नल मान लीजिए आप। तो कहने का मतलब 36 घंटा में भरता है, तो आप ए प्लस बी, बी मतलब ये खाली करने वाला नल हो गया, रिसाव 36 घंटा में भरता है। अब कहता है कि यदि टैंक आधा भरा हुआ हो तो उस हिसाब से कितने समय में टैंक खाली हो जाएगा। तो पहला नंबर है तो आपको निकालना पड़ेगा कि रिसाव अकेले टंकी को, भरी हुई टंकी को खाली करने में कितना समय लगेगा। तो आप बताइए इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, 72 हो जाएगा।
और बताइए, यहाँ पे प्लस ही रहेगा आपका, इसलिए कि लास्ट में 36 घंटा में टंकी भर जाता है, इसलिए यहाँ प्लस है। अगर कहता खाली हो जाता है तो यहाँ माइनस लगाते हैं। अब बोलिए ए, अब प्लस यहाँ पे कितना हो गया भाई, तो ए प्लस बी हो गया। अब बोलिए चौबीस दिया है बहत्तर और छत्तीस दूनी बहत्तर। आप सोचिए ए अकेले तीन पानी भरता था, लेकिन जब खाली और भरने दोनों एक साथ जब चालू रह गया, दो ही पानी भरा जा रहा है। इसका मतलब आप बताइए कितना पानी खाली कर रहा है, एक पानी, और ये भर कितना रहा है बोलिए तीन पानी, तो टंकी में कितना जमा हो रहा है, दो पानी। इसका मतलब बी का वैल्यू कितना है, माइनस वन। बी क्या कर रहा है, एक घंटा में एक पानी खाली कर रहा है। तो आपसे कहता है ना, उस हिसाब से टैंक को खाली करने में आधा टैंक आधा भरा हुआ हो, तो बी का वैल्यू कितना निकल गया, वन। आधा, आधा मतलब कितना, छत्तीस। आधा टैंक भरा हुआ रहेगा तो इस, इस हिसाब से खाली होने में कितना समय, तो एक घंटा में एक पानी खाली करता है बी, तो आधा टैंक को खाली करने में बी को जो समय लग जाएगा बाबू यहाँ पे, ये देखिए आपका हो जाएगा छत्तीस बट्टा एक, यानी कितना घंटा, छत्तीस घंटा में बी क्या करेगा, आधा टैंक को खाली कर देगा। तो आज यहीं तक, अब हम आपसे मिलेंगे कल इसी टाइम में मिलेंगे, है ना, और कल आपका पाइप एंड सिस्टम पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। उसके बाद हम शुरू करेंगे टाइम एंड डिस्टेंस। और मैं आपको बता दूं कि सुबह जो आपका है, सुबह आ, वो आ, नौ बजे से जो है, सुबह नौ बजे से, सुबह आपका नौ बजे से जो है वो हम शुरू करने जा रहे हैं आपका फिर से ट्रिग्नोमेट्री में मैक्सिमा एंड मिनिमा। उसको पूरी तरह से समाप्त जब कर देंगे तो सुबह हम आपको अर्थमेटिक एकदम बेसिक से आपको पढ़ाएंगे, एकदम कहने का मतलब है रेशियो से, एकदम यूनिक, सबसे अलग होगा, सबसे कहीं कोई मैच नहीं करेगा। और क्वेश्चन का लेवल होगा, करेंट क्वेश्चन को उसको देखा जाएगा, हाल फिलहाल का सवाल है ना। यहीं तक हम आपसे मिलेंगे कल, और तब तक के लिए आप लोग पूरा रिवीजन वगैरह करके bye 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 bye.